Hello friends, welcome back my YouTube channel A S flavour fusion. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ केक। बहुत ही simple, बहुत ही टेस्टी केक बनाएँगे। पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाएगा। इसको बेक करने की ज़रूरत भी नहीं है, बिना गैस ऑन करे ये केक बन जाएगा। घर पर ही बिल्कुल सॉफ्ट बनकर तैयार होगा। आप हैरान रह जाएँगे, ये ब्रेड के स्लाइस से बना है। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले ठंडे दूध की मलाई लेंगे, चार से पाँच स्पून भरकर। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको दो से तीन मिनट तक फेंट लेंगे। इस बात का ध्यान रखना है, हमको फ्रिज की मलाई ऐड करनी है। अगर आप फ्रिज की नहीं ले सकते तो आप इसको बर्फ़ में रख के फेंटना है। ये देखिए कितनी परफेक्ट बनकर हमारी क्रीम रेडी हुई है। हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। दो चॉकलेट ले लेंगे। आप कम ज़्यादा चॉकलेट भी कर सकते हैं। इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। इसको लो फ्लेम पर रख देंगे। हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगी। जब ये हल्का सा सॉफ्ट हो जाए, अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप दूध। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। ये इसको ऑफ कर देंगे। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। ब्रेड ले लेंगे। मैं वाइट ब्रेड का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। इसके कॉर्नर्स कट कर देंगे। ये देखिए, सभी कॉर्नर्स इसी तरह ब्रेड्स के कॉर्नर्स कट कर देंगे। आप दो लेयर लगा सकते हैं या तीन। मैं तीन लेयर लगाऊंगी, इसलिए मुझे 10 से 12 ब्रेड्स के स्लाइस चाहिए, इसलिए मैं कॉर्नर्स कट कर लूँगी सभी ब्रेड्स के। ये देखिए हमारे ब्रेड्स के कॉर्नर्स कट हो गए हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। सबसे पहले जो हमने बैटर तैयार करके रखा हुआ था उसको अच्छे से फैला लेंगे। अब हम ब्रेड के स्लाइस रखेंगे। तो ब्रेड के स्लाइस हैं, इधर उधर हिलेंगे नहीं, इसको अच्छे से प्रेस कर देंगे। आप कोई सी भी शेप में बनाना चाहते हो बना सकते हो। शुगर बनाया हुआ है उसको अच्छे से फैला लेंगे। इससे क्या होगा, ब्रेड सॉफ्ट भी हो जाएंगे और थोड़ा टेस्ट भी आ जाएगा। हम इसके ऊपर बैटर ऐड करेंगे, इसको भी अच्छे से फैला लेंगे। आप केक घर पर भी बना सकते हैं। अब हम इसके ऊपर ऐड करेंगे क्रीम, जो हमने क्रीम बनाई हुई थी मलाई से।
इसको भी अच्छे से फैला लेंगे। ये देखिए अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम इसके ऊपर दूसरी लेयर लगाएंगे। ब्रेड की स्लाइस रखेंगे, सेम लेयर ऐसे ही लगाएंगे। अब दूसरी भी शुगर ऐड कर रहे हैं ब्रेड के ऊपर, सॉफ्ट भी हो जाते हैं इससे। ये मैंने हाफ कप पानी में वाइट वाली चीनी ऐड की थी, दो से तीन चम्मच। सेम लेयर ऐसे ही लगाएंगे। अब हम तीसरी लेयर लगा चुके हैं। चॉकलेट बैटर लगाएंगे और क्रीम इससे चारों ओर से फैला देंगे, हल्की हल्की सी लेयर लगाएंगे। अब हम इसको चॉकलेट से अच्छे से कवर कर देंगे। जो बैटर है उससे चारों तरफ से लगा देंगे। अब हम इसके ऊपर ऐड करेंगे क्रीम, मलाई की बनाई हुई क्रीम। इसको भी चारों ओर से अच्छे से कवर कर देंगे। स्पून की हेल्प से इसको अच्छे से फैला लेंगे। ये देखिए हमारी क्रीम अच्छे से लग चुकी है। अब हम इसके ऊपर बैटर की एक लेयर लगाएंगे, साइड साइड कॉर्नर्स कॉर्नर्स पर। आप इसको किसी चीज़ से, जेम वगैरह से डेकोरेट करना चाहते हो कर सकते हो। तो डेकोरेट देने के लिए चॉकलेट पाउडर गिरेंगे ऊपर से। इसके लिए आप केक बना रहे हैं उसका नाम वगैरह जो लिखना चाहते हो लिख सकते हो। ये कोन में मैंने थोड़ी सी क्रीम ऐड की थी, इसके मैं के डॉट बना रही हूँ। मेरे पास रखा हुआ था उसी से मैं डेकोरेट कर रही हूँ। इसको को दो घंटे के लिए फ्रिज में लगा देंगे। ये देखिए कितना परफेक्ट बनकर केक रेडी हुआ है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।